हेलो दोस्तों, आज मैं एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग दाल के पराठा। बहुत ही चटपट बनते हैं और बहुत ही टेस्टी, इतने सॉफ्ट, इतने क्रंचीनेस बन के तैयार होते हैं। चलिए बनाने शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर मूंग दाल को एक घंटा के लिए भिजाने के लिए रख दिया था। अच्छे से भीग गया है। इसको हम पाँच मिनट तक अच्छे से बॉयल कर लेंगे। मैंने यहाँ पर गैस पे पैन पे रख दिया है और बॉयल करने के लिए छोड़ देंगे पाँच मिनट तक। पाँच मिनट के बाद में ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इसको हम एक छन्नी की मदद से इसको छान लेंगे। बिल्कुल पानी नहीं होने देनी है, नहीं तो ज़्यादा गीला हो जाएँगे। इस तरह से छन्नी में छान के बाद में यहाँ पर प्लेट में डाल देंगे। एक बड़े पतीला लेंगे, उसमें डाल देंगे इस तरह से। इसको थोड़ी सी ठंडे होने देंगे दो तीन मिनट के लिए। उसके बाद अभी हम यहाँ पर मसाला डाल देंगे। मैं यहाँ पर एक चम्मच सौंफ ले रही हूँ अच्छी फ्लेवर आने के लिए और हाफ़ टी स्पून Saboot jeera, Garam Masala हाफ़ टी स्पून। अभी हम यहाँ पर डाल देंगे Jeera powder half tea spoon Haldi powder half tea spoon, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अभी हम यहाँ पर डाल देंगे Oil, यहाँ पर दो चम्मच Oil डाल दिया है और इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे। ये देखिए इतनी आसान है ये बनाने के लिए और इतने टेस्टी बनते हैं। दाल भी साथ में मिलेंगे और रोटी भी साथ में मिलेंगे। यहाँ पर मैं गेहूँ का आटा ले रही हूँ, यहाँ पर इस तरह से डाल देंगे और इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे। अभी ठंडा हो गया है, हाथ से इसको मिक्स कर देंगे। अच्छे से डो बनाने होंगे। पहले हमें इस तरह से मिक्स कर देंगे, उसके बाद में थोड़े थोड़े से पानी ऐड करने होंगे। इस तरह से ये देखिए बहुत ही आसान है और इतनी झटपट बन जाते हैं। थोड़ी थोड़ी सी पानी इस तरह से डाल के इसको अच्छी सी सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए बन के तैयार हो गया है। आप इस तरह से बना के बच्चों को टिफिन में भी भेज सकते हैं और डिनर के टाइम हो, लंच के टाइम हो या मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के टाइम में भी बना के खा सकते हैं। इतनी पेट फुल करते हैं दो पराठा खाने से और पराठा बनाने में भी बहुत ही इजी है और Healthy भी है, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। एक बार आप भी इस तरह से बना के खाएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाला रेसिपी है ये। ये देखिए हमें इस तरह से बेल लेंगे, सब साइड में अच्छी से इस तरह से बेल के तैयार कर लेते हैं। बेल के रेडी हो गया है। अभी मैंने गैस पर तवा बैठा हुआ है, गरम हो गया है। अभी मीडियम फ्लेम करके हमें दो साइड में पहले इस तरह से अच्छे से सेक लेंगे। इसके ऊपर में मैं यहाँ पर घी लगा रही हूँ। आपको घी पसंद ना हो तो कुकिंग Oil भी लगा के बना सकते हैं। और ये देखिए इतने अच्छे से पक गया है और क्रंचीनेस भी रहते हैं और सॉफ्टनेस भी रहते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं, इतने फ्लेवर अच्छे आते हैं। ये देखिए इस तरह से घी लगा देंगे।
और बस दो साइड में अच्छे से एक मिनट तक हमें सेकने होंगे, अच्छे से पकाने होंगे। मूंग दाल बिल्कुल कच्ची नहीं है, हमें अच्छे से इसको बॉईल करके तैयार कर दिया था। और ये देखिए बन के तैयार हो गया है। आप चटनी के साथ में भी खा सकते हैं, अचार के साथ में भी खा सकते हैं, आप टिफिन में भी लेके जा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, एक बार आप भी ज़रूर बना के खाएगा। और ये देखिए मैंने सब बना के तैयार कर दिया है और ये देख सकते हैं आप मैंने कितनी मोटी कितनी पतली बनाई हुई है, ये देखिए। आपको ये मेरा रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलेगा और ज़रूर कमेंट भी कर दीजिएगा। आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूले और नए वीडियो के साथ आऊँगी। Bye bye.